Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज के वीडियो में मैं आपको गणगौर पूजा की सामग्री बताऊंगी। जो बड़ी गणगौर आएगी उस पर हमें किस तरीके से पूजा करनी है और क्या सामग्री होगी, इसका वीडियो मैं आपको बताने वाली हूँ। पूजा का वीडियो भी आपको अलग से मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो हम फूल लेंगे। जो भी फूल आपको मिले वो फूल आप ले लें। फूल माला हो तो वो भी जरूर से ले लें। इसके बाद हम लेंगे रोली, टीका करने के लिए भी और टिक्की जो देंगे उसके लिए भी। चावल लेंगे हम टीके पर लगाने के लिए। इसके बाद हमें मेहंदी लेनी है और काजल लेना है। ये मेहंदी, काजल और रोली जो है, इनसे हमें तीनों से कागज पर टिक्की देनी होती है, तो इसलिए हम ये तीनों लेंगे। इसके बाद हम दुर्वा यानी जो दूब है उसके हम गुच्छे लेंगे, यानी जो हमने ये साफ करी है दूब, मैंने पिछले वीडियोस में आपको दूब कैसे आपको साफ करनी है वो सिखाया हुआ है, तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ये जो दूब है इसे हमें दातुन के लिए भी लेना है, यानी सोलह दातुन हम दूब के चढ़ाते हैं, तो सोलह सोलह के हम पांच गुच्छे पांच गुच्छे बना लेंगे। मिनिमम पांच तो आप बनाएं, चार तो हमें छांटा देने के लिए लगेंगे और छह गुच्छे आप बनाएं, दो हम दातुन के लिए रखेंगे। दो तो हमें गणगौर माई को चढ़ाने हैं, सोलह सोलह के एक दातुन के रूप में, एक ईसर जी को और एक गणगौर जी को, और बाकी जितनी भी लेडीज होंगी सबको दो दो लगेंगे, यानी एक सिंगल लेडी को दो लगेंगे। तो इस तरीके से आप ले लें। इसके बाद हम जो जुए के बटुए का सामान है वो लेंगे। ये एक सिक्का, चांदी का सिक्का, हल्दी की गांठ, सुपारी, कौड़ी और ये हमारा जो चांदी का छल्ला है, चांदी का छल्ला ना हो तो चांदी की अंगूठी भी ले सकते हैं। ये सामान हमें जुए के बटुए का सामान लेना है। इसके बाद हम ये जो हमारे गेहूं है, ये गेहूं लेंगे। गेहूं हमें दिए के नीचे रखने होते हैं, इसलिए गेहूं लेंगे। एक हम घी का दिया लेंगे, ये देखिए दिया लेंगे हम, और इसी के साथ साथ धूप बत्ती भी लेंगे। इसके बाद हम मोली लेंगे और एक साफ जल का लोटा ले लेंगे। जो भी हमें सामान मिक्स विक्स करना होगा, रोली घोलनी होगी, उन सब के लिए हम एक लोटा जल ले लेंगे। ये सब सामान तो हमारा पूजा का हो गया, जो हमें मेन सामान पूजा करने के लिए लगेगा। इसी के साथ साथ हमें जो हमारा सुहाग का सामान है, सुहाग पिटारी का सामान जरूर से लेना है आपको। सुहाग में जो जो आप लेना चाहे, सोलह सामान लेना चाहे तो वो बहुत ही अच्छा है। सोलह सामान आप गणगौर को चढ़ाएं। इन सब का डिटेल्ड वीडियो क्या क्या लेना है वो मैंने बताया हुआ है, तो उसका वीडियो भी आपको मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी कि सुहाग पिटारी में आपको क्या क्या रखना है। इसे आप ऐसे बॉक्स में, पोटली में करके भी रख सकते हैं और मेरी तरह ऐसे आप किसी ट्रे में या प्लेट में भी ले सकते हैं। इसके बाद प्रसाद में जो विशेष रूप से हमारे यहाँ चढ़ाए जाते हैं वो गुने होते हैं। ये गुने कैसे बनाने हैं ये भी मैंने आपको सिखाया है मेरे चैनल पे, या वीडियो आपको मिल जाएगा। और ये गुने हमारे यहाँ गुने का प्रसाद चढ़ाते हैं। कई लोगों के यहाँ फूल, आटे के फल बनाते हैं, आटे के फल, उन आटे के फल का प्रसाद लगाया जाता है, पर हमारे यहाँ गुने बनाए जाते हैं। गुने आप बना सकते हैं प्रसाद के लिए, गुने कंपलसरी होता है बनाना। इसके बाद भोग की थाली हम लेंगे। प्रसाद की थाली में गुने मेन होते हैं, हलवा और पूड़ी। ये शीरा पूरी का प्रसाद हम गणगौर को चढ़ाते हैं और शीरा पूरी पर ही बायना भी निकालते हैं। तो भोग की थाली में आप गुने, हलवा पूरी ले लें और इसी के साथ साथ छाटा देने के लिए हमें सुहाग जल चाहिए। ये सुहाग जल मैंने आपको पहले वाले वीडियोस में भी बनाना सिखाया है कि आपको कच्चा दूध और पानी मिक्स करके ये सुहाग जल बनाना होता है। इसी के साथ साथ ज्वारे भी ले लें, गणगौर माई की मूर्ति, पाटे पे बिछाने के लिए कपड़ा, वो सब जो नॉर्मल सामान होते हैं वो भी आपको लेने हैं। तो यही सारा सामान हमें गणगौर की सामग्री के लिए, इस गणगौर की पूजा के लिए चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल Sai Khushi Creations को जरूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.